दोस्तों, Stock Market Yaari में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, 19 अगस्त 2024 को मार्केट किस तरीके से रहेगा, nifty bank nifty की ओपनिंग गैप अप होगी या गैप डाउन होगी, उसके साथ मंडे के दिन मार्केट का ट्रेंड किस तरीके से रहेगा, पॉजिटिव रहेगा या निगेटिव रहेगा, उसके साथ जो भी क्लाइंट ऑप्शन ट्रेडिंग करते हैं उनके लिए कौन क्या हमें पुट बाय करना है या हमें कॉल बाय करके चलना है, ये भी हम समझेंगे इस वीडियो में। दोस्तों, यदि आप चैनल पर नए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिए। जैसे कि हम देख रहे हैं लास्ट वन मंथ में जो मार्केट जिस तरीके से चल रहा है कि nifty की जो रेंज हो गई है वो twenty four thousand, twenty four thousand ये उसका सपोर्ट हो रहा है और 25,000 ये उसका रेजिस्टेंस हो रहा है। यही रेंज में हमें nifty चलता है। क्या हो रहा है, nifty 24,000 के आसपास आता है तो एक ही बार बाउंस लेता है और लगभग चार सौ, चार सौ, तीन सौ पॉइंट की बढ़त एक ही दिन में देता है। जैसे ही nifty 25,000 के आसपास जाता है तो दो एक दो दिन में ही मार्केट इतना गिरता है कि 500-600 पॉइंट के आसपास मार्केट में गिरावट होती है। यानी कि nifty जब 24,000 के आसपास आता है तो वो सपोर्ट ले रहा है और 25,000 के आसपास आता है तो वो रेजिस्टेंस ले रहा है। यही चल रहा है अभी तक मार्केट में। जिस तरीके से आप फ्राइडे के दिन देखें तो nifty की जो क्लोजिंग थी वो थी चौबीस हजार पाँच सौ, चौबीस हजार पाँच सौ उनतालीस, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो लगभग 300 पॉइंट की बढ़त के साथ यहाँ पर, सॉरी 400 पॉइंट की बढ़त के साथ यहाँ पर nifty क्लोज हुआ था फ्राइडे के दिन। यानी कि एक ही दिन में 400 पॉइंट की बढ़त हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। अब हमें देखना है कि मंडे के दिन मार्केट का ट्रेंड कैसे रहेगा। देखिए, मार्केट जो nifty जिस तरीके से फ्राइडे के दिन ब-, बढ़त दी है उसी ट्रेंड को वो कायम रखेगा और nifty लगभग यहाँ पे देखते हैं, यहाँ पे देखिए ये जो ट्रेंड भी यहाँ पर बन चुका है, सुपर ट्रेंड जो है यहाँ पर वो भी यहाँ पर अप ट्रेंड ही दिखा रहा है। अब चल के देखिए कि मार्केट मंडे को जो ओपन होगा वो लगभग हम देख सकते हैं पच्चीस हजार, सॉरी चौबीस हजार, थोड़ा सा इसको कम करते हैं, नीचे लेते हैं।
चौबीस हजार छह सौ के आसपास रहेगा, जाएगा, और चौबीस हजार चार सौ ये नीचे का सपोर्ट रहेगा। यहाँ पर हम टिक करते हैं चौबीस हजार पाँच सौ, देखिए चौबीस हजार पाँच सौ ये, ये अगर टूटता है तो हमें डाउन साइड जाते हुए दिख सकता है मार्केट। और यहाँ पर देख सकते हैं चौबीस हजार छह सौ, चौबीस हजार छह सौ अगर ब्रेक करता है तो हमें मार्केट ऊपर जाते हुए भी दिख सकता है। यानी कि ये सपोर्ट लेवल, ये रेजिस्टेंस लेवल होगा और ये सपोर्ट लेवल होगा। वो मैं आपको थोड़ा सा ऑप्शन चेन में जाकर मैं आपको इसका एक्सप्लेन भी कर दूंगा। लेकिन मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव है। मंडे के दिन मार्केट में हमें लगभग एक अस्सी टू नब्बे पॉइंट की गैप अप ओपनिंग की हमें ज्यादातर उम्मीद है। तो अब हम चलते हैं सीधे ऑप्शन चेन पर, वहां पर थोड़ा एक्सप्लेन करते हैं कि आ, किस तरीके से डेटा वहां पर क्रिएट हो रहा है और क्रिएट हो चुका है, उसके चलते हमें क्या डिसीजन लेना है और किस तरीके से मार्केट की आगले आगे चलना है, वो हम थोड़ा सा संभल के समझ से लेते हैं। अब हम आ चुके हैं एनएसई की वेबसाइट, जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर हम आ चुके हैं। अब हमें देखना है यहाँ पर कि किस तरीके से डेटा यहाँ पर क्रिएट हो रहा है। जैसे थोड़ा सा हम जूम करेंगे, वो अब यहाँ पर देखिए कि चौबीस हजार छह सौ ये जो रेजिस्टेंस होगा, यहाँ पर देखिए ninety six thousand two hundred, ninety six thousand two hundred sixty nine यहाँ पर सीई की, सीई राइटर की ओपन पोजीशन है, बराबर। तो देखिए यहाँ पर सबसे ज्यादा ओपन इंटरेस्ट वहां पर ही बना हुआ है चौबीस हजार छह सौ। और सपोर्ट अगर देखिए तो यहाँ पर देखिए चौबीस हजार पाँच सौ, ये जो इम्पोर्टेंट सपोर्ट रेंज बना है जो कि मैंने आपको पहले ही बताया था, वो यहाँ पर क्रिएट हो चुका है। एक, एक लाख छिहत्तर हजार छह सौ इकसठ यहाँ पर पुट राइटर की ओपन पोजीशन है, ओपन पोजीशन खड़ी है। और ये जो स्ट्राइक प्राइस है वो है चौबीस हजार पाँच सौ, चौबीस हजार पाँच सौ ये, ये होगा।
सपोर्ट, चौबीस हजार छह सौ होगा रजिस्टर, यानी कि मार्केट में हमें यही रेंज है जो कि यही हमें मंडे के दिन यहाँ पर देखने को मिल सकता है, चौबीस हजार पाँच सौ, चौबीस हजार छह सौ। टोटल ओवरऑल अगर देखें तो मार्केट में आ, कितने कॉल राइटर बने हुए देखिए यहाँ पर छब्बीस लाख उनासी हजार नौ सौ अट्ठाईस ये कुल कॉल राइटर की ओपन पोजीशन है, ओपन पोजीशन खड़ी है अभी तक कॉल राइटर की ओपन पोजीशन है छब्बीस लाख उनासी हजार नौ सौ अट्ठाईस। और पुट राइटर की जो ओपन पोजीशन है वो है इकतीस लाख इकतीस लाख इक्यानवे हजार चार सौ चौरासी यहाँ पर पुट राइटर की ओपन पोजीशन है। यानी कि मार्केट में पुट राइटर ज्यादातर हावी है और उसी के चलते मार्केट में हमें अच्छी रैली भी यहाँ पर देखने को मिल रही है। अब चलते हैं bank nifty की ओर। bank nifty का डेटा किस तरीके से बन रहा है वो भी थोड़ा सा समझने की कोशिश करते हैं। bank nifty पर आ गए, bank nifty की देखते हैं जो bank nifty का जो करंट क्लोजिंग प्राइस है पचास हजार पाँच सौ सोलह, ये क्लोजिंग प्राइस है फ्राइडे की। थोड़ा देखे तो यहाँ पर इक्यावन हजार इक्यावन हजार ये होगा रेजिस्टेंस, जहाँ पर देख सकते हैं आप कि 95,898 यहाँ पर ओपन कॉन्ट्रैक्ट खड़े हैं। Ninety eight sorry ninety five thousand eight hundred ninety eight यहाँ पर ओपन कॉन्ट्रैक्ट्स है। और पुट साइड अगर देखें तो पचास हजार पाँच सौ पचास हजार पाँच सौ ये सपोर्ट रहेगा, लेकिन यहाँ पर देखिए मामूली सतहत्तर हजार सात सौ यहाँ पर पुट राइटर की ओपन पोजीशन खड़ी है। ओवरऑल अगर देखें तो टोटल इस कॉन्ट्रैक्ट में कितने कॉन्ट्रैक्ट्स खड़े ये भी देखते हैं। उन्नीस लाख उनतीस हजार दो सौ सैतालीस यहाँ पर कुल कॉल राइटर है, ओपन पोजीशन है, ठीक है। और पुट राइटर की अगर देखें तो बीस लाख सोलह हजार बीस लाख सोलह हजार एक सौ सतहत्तर यहाँ पर पुट राइटर की पुट राइटर की ओपन पोजीशन है, खड़ी है। तो ओवरऑल अगर देखें तो मार्केट में एक तेजी बनी हुई है, जिसके चलते हमें मंडे के दिन मार्केट में एक तेजी की ही गुंजाइश है, लेकिन ऊपरी स्तर से हमें मार्केट एक प्रॉफिट बुकिंग प्रॉफिट बुकिंग होते हुए भी दिख सकती है। उस पर हमें थोड़ी सी नजर रखनी होगी, बुकिंग हो सकती है, तो थोड़ा सा हमें वहां पर नजर देख बने रखनी होगी। तो दोस्तों ये थी मेरी 19 अगस्त 2024 की Market Prediction, जिस तरीके से मार्केट हमें क्या इंडिकेट कर रहा है और क्या हमें सोच के चलना है मार्केट से। फिलहाल तो मार्केट का ट्रेंड पॉजिटिव है, आगे चल के nifty लगभग यहाँ से और 300 पॉइंट की बढ़त हमें अपसाइड ट्रेंड यहाँ पर दिख रहा है। तो कोई भी ट्रेड लेने से पहले आप अपने एनालाइज खुद से कीजिए या अपने एडवाइजर से राय लीजिए। मैं यहाँ पर सिर्फ अपडेट के पर्पज यहाँ पर ये आपको जानकारी दे रहा हूँ। तो दोस्तों ये थी, तो दोस्तों चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जहाँ पर हम कुछ स्टॉक से रिलेटेड अपडेट, न्यूज, अलर्ट और डेली प्रेडिक्शन आपसे प्रोवाइड करते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट्स कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Good bye.